Let's improve English. कभी किसी के पेट पर लात मत मारना। इसे English में कैसे कह सकते हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, साथ में कुछ ऐसे ही कंफ्यूजिंग सेंटेंसेस का English Translation मैं आपको सिखाने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपकी English डेफिनेटली इंप्रूव होगी। जैसे इसे हम कैसे कह सकते हैं, कभी किसी के पेट पर लात मत मारना। तो English में एक इडियम होता है जो इसके इक्विवेलेंट है, इसके बराबर का मीनिंग रखता है। Never take the bread out of someone's mouth. Never take the bread out of someone's mouth. इसका मतलब यही होता है कि किसी की रोजी रोटी पर लात मत मारो, रोजी रोटी को मत छीनो, पेट पर लात मत मारो। Never take the bread out of someone's mouth. तुम क्यों मेरे पेट पर लात मारना चाहते हो? Why do you want to take the bread out of my mouth? Why do you want to take the bread out of my mouth? या आप कह सकते हैं Why do you want to deprive me of my livelihood? Of my livelihood. Livelihood का मतलब होता है आजीविका, means of making ends meet, यानी कि अपना खर्चा चलाने के लिए जो भी इंसान करता है, जो आजीविका होती है उसकी, उसे कहते हैं लाइवलीहुड। तो लाइवलीहुड से मुझे डिप्राइव क्यों करना चाहते हो, मुझे वंचित क्यों करना चाहते हो, मुझे इससे दूर क्यों करना चाहते हो? कहने का मतलब वही है कि पेट पर लात क्यों मारना चाहते हो। Why do you want to take the bread out of my mouth? ये बात तो आपने सीख ली कि पेट पर लात मारना, इसके लिए आप take the bread out of someone's mouth का यूज़ कर सकते हैं। अब इस बात को देखिए, अगर मैंने क्लोथ्स पिन नहीं लगाई होती तो सारे कपड़े उड़ गए होते। किसी ने मुझसे कमेंट करके पूछा कि इस सेंटेंस को हम कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं और ये कौन सा कंडीशनल सेंटेंस है। तो इसमें आप देखिए, ये पास्ट की बात हो रही है। क्लोथ्स पिन यानी जो कपड़े सुखाने के लिए उन पर लगाई जाती हैं चिटकनियाँ, जो भी उसे कहते हैं हिंदी में, शायद चिटकनी कहते हैं, क्लोथ्स पिन कहते हैं, क्लोथ्स पैक भी बोलते हैं उनको। अगर मैंने क्लोथ्स पिन नहीं लगाई होती, यानी पास्ट की बात है, अगर नहीं लगाई होती तो कपड़े उड़ गए होते। सच्चाई ये है कि मैंने लगाई थी और कपड़े उड़े नहीं हैं, लेकिन मैं ऐसा कह रहा हूँ अगर ऐसा होता तो वैसा होता। ये थर्ड कंडीशनल है। इसको हम कहेंगे if I hadn't used the clothes pins all the clothes would have been blown off. सारे कपड़े उड़ गए होते। If I hadn't done something, something would have happened. अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता तो ऐसा हो गया होता। थर्ड कंडीशनल। या फिर आप यहाँ पे क्लोथ्स पिन का यूज करने के बजाय सिर्फ पिन भी कह सकते हो। If I hadn't pinned the clothes, if I hadn't pinned the clothes, अगर मैंने क्लोथ्स को पिन नहीं किया होता तो सारे कपड़े उड़ गए होते। तो इस तरीके से आप इस सेंटेंस को बना सकते हैं। अब आप इस बात की तरफ देखिए, आपको देख के मेरी जान में जान आई है। आपको देख के मेरी जान में जान आई है। मैं तो बड़ा डर गया था कि आपको क्या हो गया होगा, लेकिन आपको देख के अब मेरी जान में जान आई है। English में से कह सकते हैं having seen you I am revived. I am revived. किसी को रिवाइव करने का मतलब होता है किसी को नई एनर्जी दे देना, उसको फिर से स्ट्रांग बना देना। यानी मैं फिर से स्ट्रांग बन गया हूँ, एक नई ज़िंदगी मुझे मिल गई है, मैं बड़ा खुश हो गया हूँ, स्ट्रांग फील कर रहा हूँ, बिल्कुल एकदम रिलीव्ड फील कर रहा हूँ कि आप मुझे दिखे। कहने का मतलब वही है कि जान में जान आ गई आपको देख के। Having seen you I am revived. इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं you have revived me. You have revived me, आपने मुझे रिवाइव कर दिया। You have given me a new energy.
New motivation, new encouragement. I am comforted to see you. I am comforted to see you. मैं तुम्हें देख के बड़ा ही कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ, मेरी जान में जान आ गई है। I am comforted to see you. उसे सही सलामत देख के मेरी जान में जान आई। उसे सही सलामत देख के। I was comforted to see him safe and sound. I was comforted to see him safe and sound. उसे सेफ और साउंड देख के मेरी जान में जान आई। तो इस तरह से आप कह सकते हैं। आपका मुझ पर एहसान है। इसे English में कहेंगे I owe you a favour. I owe you a favour. ध्यान रखना स्पेलिंग की तरफ। यूएस English में यू नहीं लगता है तो फेवर में से यू हट जाएगा, और ब्रिटिश English में ऐसे ही लिखते हैं favour. I owe you a favour. Friends, owe का मतलब होता है कि आपको किसी को कुछ देना है। ये एक ऐसा वर्ड है जो काफ़ी लोगों को कंफ्यूज कर देता है, तो इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है ओ के ऊपर, जिसमें मैंने समझाया है कि इसको कैसे अलग-अलग तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं और इसका मीनिंग कैसे हम क्लियर रख सकते हैं हर बार। तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना अगर आप इसका मीनिंग अच्छे से समझना चाहते हैं। आपको उसका लिंक यहीं पर आई बटन में मिल जाएगा। नेक्स्ट देखिए आप, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं आपका एहसान कैसे उतारूंगा। एहसान कैसे उतारूंगा। I don't know how I will return your favour. मैं आपके फेवर को रिटर्न कैसे करूंगा। I don't have any idea about that. I don't know, I can't understand, I don't know how I will return your favour. तुम मुझ पर कोई एहसान नहीं कर रहे। तो कई बार हम किसी से गुस्से में कहते हैं कि तुम मुझ पे ना कोई एहसान नहीं कर रहे। You are not doing me any favours. You are not doing me any favours. This is an idiom, doing someone no favours, यानी किसी पर कोई एहसान ना करना। जैसे हमें कहना है, कपड़े धो के तुमने मुझ पे कोई एहसान नहीं किया, अपने कपड़े धोए हैं। You didn't do me any favour by washing the clothes. You didn't do me any favour by washing the clothes. कपड़े धो के तुमने मुझ पर कोई एहसान नहीं किया। कम से कम खाने में तो कंजूसी मत करो। English में कहेंगे don't be miser at least with food. At least with food. खाने को लेके तो कम से कम माइजर मत बनो, कंजूस मत बनो। कम से कम अच्छा ओढ़ने पहनने में तो कंजूसी मत करो, अच्छे अच्छे कपड़े पहनो, उसमें क्यों कंजूसी कर रहे हो। Don't be miser at least with dressing up. Dress up करने का मतलब होता है अच्छे कपड़े पहनना, कहीं के लिए तैयार होना। तो यहाँ पर आप ड्रेस अप फ्रेजल वर्ब का यूज कर सकते हैं। Don't be miser at least with dressing up. Dress up करने के मामले में तो कम से कम कंजूसी मत करो। उसने खूब चढ़ा रखी थी। तो यहाँ पे चढ़ाने का मतलब क्या है आप समझ रहे हैं, खूब उसने चढ़ा रखी थी मतलब यहाँ पे दारू की बात हो रही है, वाइन की बात हो रही है। He was high on alcohol. He was high on alcohol, ऐसे आप कह सकते हैं कि वो हाई था। He was high on alcohol.
या आप कह सकते हैं he was inebriated he was inebriated हाँ ये थोड़ा सा एडवांस्ड वर्ड है तो इसका आप यूज़ नहीं करना चाहते तो आप ऐसे भी कह सकते हैं he was blind drunk he was blind drunk blind drunk होने का मतलब होता है एकदम ही वो नशे में धुत था, खूब चढ़ा रखी थी उसने ही वॉज़ ब्लाइंड ड्रंक या फिर सिर्फ आप ही वॉज वेरी ड्रंक भी कह सकते हैं। He was roaring drunk he was roaring drunk कई बार ऐसा होता है ना कि दारू पी के लोग बहुत ही उछलने लगते हैं, बहुत चिल्लाने लगते हैं, शोर मचाने लगते हैं, हट साहब मार दूंगा सबको। तो इस तरीके से जब उनकी हालत हो जाती है तो हम कहते हैं कि they are roaring drunk he was roaring drunk यानी वो बहुत उसने पी रखी थी और वो चिल्ला रहा था एकदम, सबका जीना हराम कर रहा था। दोबारा मत चढ़ा लेना, English में कहेंगे don't get drunk again don't get drunk again या फिर don't be high on alcohol again don't be blind drunk again इनमें से किसी भी तरीके से आप कह सकते हैं। उसने मुझे एक हज़ार रुपये का चूना लगा दिया, चूना लगा दिया। जब ऐसे कोई कहता है तो इसका मतलब ये निकलता है ना कि उसने मुझे धोखा दे दिया, धोखे से उसने मेरे एक हज़ार रुपये हड़प लिए, चूना लगा दिया, एक हज़ार रुपये का बेवकूफ़ बना दिया। इसके लिए कह सकते हैं he swindled me out of one thousand rupees he swindled me उसने मुझे स्विंडल किया, चीट किया, धोखे से चूना लगा दिया एक हज़ार रुपये का। या तो आप ऐसे कहेंगे he swindled me out of one thousand rupees या फिर आप कहेंगे he swindled one thousand rupees out of me he swindled one thousand rupees out of me वो तुमसे पहले कई लोगों को चूना लगा चुका है। He has swindled many people before you he has swindled many people before you तो ऐसे आप स्विंडल का यूज कर सकते हैं। It's a very nice word कई बार ऐसी बातें लोग करते हैं, चूना लगा दिया उसने, so he swindled me out of something. तुम्हें अलग से बोलना पड़ेगा क्या? तो कई बार ऐसा होता है कि हम सबको कुछ कुछ बता रहे हैं और कोई सुन नहीं रहा, तो हम कह रहे हैं तुम्हें अलग से बोलना पड़ेगा क्या? Will I have to tell you separately will I have to tell you separately तुम्हें अलग से बोलना पड़ेगा। सेपरेटली का मतलब होता है अलग से। जैसे इस सेंटेंस में देखिए, उन दोनों से अलग अलग बात करना, उन दोनों से एक साथ बात मत करना, नहीं तो वो झूठ बोलेंगे। उन दोनों से अलग अलग बात करना। Talk to them separately talk to them separately आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी कमाल की बातों की English आपको बताई है, कैसे इन बातों को लोग हिंदी में कहते हैं और फिर कंफ्यूज हो जाते हैं अगर उन्हें इनकी English बनानी पड़ती है। तो अब आप जानते हैं उनकी English कैसे बना सकते हैं। इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस इस चैनल पर अवेलेबल हैं, आप उन्हें देख सकते हैं और अपने English को इम्प्रूव कर सकते हैं। और रेगुलरली इस चैनल पर वीडियोस आती रहती हैं जिससे आप अपने English को इम्प्रूव करते रह सकते हैं। Okay friends, thank you very much for watching this video. इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, उसमें आपका बिल्कुल भी पैसा नहीं लगता है, बिल्कुल मेहनत नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स, आपके सब्सक्राइब करने से मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिलती है, एनर्जी मिलती है, ताकि मैं इसी तरह से मेहनत में लगा रहूं और नई से नई वीडियोस आपके लिए लाता रहूं। Thank you very much for watching this video. We'll talk in the next video lesson. Till then, take care and bye.